चैप्टर तीसरा देखेंगे हम पॉलिटिकल साइंस की सेकंड बुक का, class12th की नियोजित विकास की राजनीति, इसके MCQ discuss करेंगे। और इससे पहले मैं आपको बता दूं, टेलीग्राम ग्रुप आपने नहीं ज्वाइन किया है तो आप ज़रूर ज्वाइन कर लें। Class 12th ESP new group के नाम से हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, जिसमें 9000 से ज़्यादा स्टूडेंट है। और इसी से रिलेटेड, इससे संबंधित कुछ मिलते जुलते नाम से शायद और भी ग्रुप बनाए हुए हैं किसी ने, जो कि एक तरह से फेक ग्रुप है। आप उन ग्रुप से ना जुड़ें, आप ध्यान रखें कि आप कौन से ग्रुप में जुड़ रहे हैं। एकलव्य ऑफिशियल हमारी ऐप है, आप इसको डाउनलोड करेंगे तो इसमें डेली क्विज वाला जो सेक्शन है उसमें आपको जाना है। वहाँ पे आपको MCQ मिल जाएंगे अलग अलग सब्जेक्ट के। आप वहाँ पे क्विज को दे सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं और आपको उसी वक्त आपके मार्क्स पता लग जाएंगे, तो आप अपने आप को चेक कर सकते हैं। ज़्यादातर सब्जेक्ट के हमने डाले हुए हैं और हर संडे को हम वहाँ पे टेस्ट को अपडेट करते रहते हैं, यानी कि नए टेस्ट उसमें डालते रहते हैं। तो आप ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लो। वेबसाइट पे आप हमारी जा सकते हैं eklavyastudypoint.com, इस पर आप विजिट कर सकते हैं। गूगल पे जाके सर्च करेंगे, आपके सामने वेबसाइट आ जाएगी हमारी। इस पर 3 डॉट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कैटेगरी आ जाएगी। फिर class12th में जाएंगे तो आपके सामने ये सब्जेक्ट आ जाएंगे और इन सब्जेक्ट पे जाके आप नोट्स पढ़ सकते हैं। और एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, कुछ सब्जेक्ट के नोट्स अगर आपको नहीं मिलते तो थोड़ा वेट करना है, हम डाल देंगे, ठीक है, बाकी सब्जेक्ट के। अब आते हैं हम अपने क्वेश्चन पे और सीधा क्वेश्चन डिस्कस करते हुए चलते हैं और कुछ क्वेश्चन मैं आपसे कमेंट के लिए पूछूंगा, वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है। पहला क्वेश्चन है कि कौन सा राज्य है जहाँ पे लौह अयस्क के विशाल भंडार थे? तो आपने पढ़ा होगा चैप्टर, तो आपको पता होगा कि ये उड़ीसा राज्य है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2, कुछ लोग हैं जो कहते हैं खुली प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, बाजार मूलक अर्थव्यवस्था होनी चाहिए, ऐसी बातें करते हैं, तो वो कौन सी विचारधारा से प्रभावित है? तो हम बोलेंगे वो दक्षिणपंथी विचारधारा से प्रभावित है। क्वेश्चन नंबर 3 है, कह रहे हैं कि योजना आयोग का गठन कब हुआ? तो ये मार्च 1950 की बात है जब योजना आयोग बनाया गया था, ठीक है, इसे ध्यान रखें, मार्च 1950। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि योजना आयोग जो था इसको कब समाप्त किया गया? देखिए यहाँ पे 2-3 आपको चीज़ें ध्यान रखनी है। योजना आयोग 2014 में समाप्त कर दिया गया था। 2014 में क्या हुआ, गवर्नमेंट आई एनडीए की गवर्नमेंट, जिसको हम बीजेपी गठबंधन वाली गवर्नमेंट कहते हैं, ठीक है। प्रधानमंत्री बने श्री नरेंद्र मोदी। तो मोदी जी ने क्या करा, योजना आयोग में कुछ कमियां देखी और योजना आयोग को समाप्त कर दिया। 2014 अगस्त में इन्होंने घोषणा कर दी, योजना आयोग खत्म, और उन्होंने कहा कि अब हम नया आयोग बनाएंगे। तो योजना आयोग को रिप्लेस कर दिया गया या नया आयोग बना दिया गया। इस तरीके से आपको देखना है, ठीक है, समझना है। तो योजना आयोग की जगह जो नया आयोग बना था ये था नीति आयोग। अब आपको यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाएगी, कुछ बच्चे मुझसे कई बार कमेंट में कहते हैं कि आपने एक वीडियो में बताया था कि 2014 में समाप्त किया गया और नीति आयोग जो है तो आप बता रहे हो कि 1 जनवरी 2015 से लागू हुआ या गठन किया गया। तो आपको ये समझना है, एक बार स्टेटमेंट को ध्यान से समझा करो, उसके बाद ही कमेंट करा करो, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान से समझो पहले। 2014 में गवर्नमेंट आई एनडीए, बीजेपी सरकार, और प्रधानमंत्री बने नरेंद्र मोदी जी।
इन्होंने क्या करा, श्री नरेंद्र मोदी जी ने 2014 में एक घोषणा कर दी कि जो योजना आयोग है जो कि इतने लंबे समय से चलता आ रहा है, हम इसको समाप्त करेंगे। प्लानिंग जो पंचवर्षीय योजनाएं होती थी इस सिस्टम को समाप्त करेंगे और इसमें कुछ अपडेट करेंगे, कुछ उसको और बेहतर बनाएंगे। तो घोषणा तो हो गई थी 2014 में ही, अगस्त में ही उन्होंने बोल दिया कि भाई समाप्त है, तो योजना आयोग हो गया भंग। समझो इस चीज़ को, यहाँ पे योजना आयोग हो गया खत्म। उसके बाद फिर उन्होंने बोला कि भाई इसको हम बनाएंगे नया आयोग, जिसका नाम क्या था, नीति आयोग। और नीति आयोग जो है इसका गठन आप पढ़ते हो 1 जनवरी 2015। तो आपको ये 2014 और 2015 का मतलब यहाँ पे समझ में आ गया होगा। तो दोबारा कभी ऐसी कंफ्यूजन में नहीं रहना आपको। और पेपर में क्वेश्चन आता है ना, तो आपको बहुत ध्यान से देखना है कि आपसे क्या पूछा जा रहा है। आपसे ये पूछा जा रहा है कि नीति आयोग का गठन कब हुआ, या आपसे ये पूछा जा रहा है कि योजना आयोग को समाप्त कब किया गया। दोनों में अंतर है, इस चीज़ को समझ के रखो, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से इसे। अगला क्वेश्चन है कि बॉम्बे प्लान का संबंध किस वर्ष से है? तो ये 1944 की घटना है और अगर आपने चैप्टर वीडियो देखी होगी तो मैंने आपको वहाँ पे डिटेल में बताया हुआ है। CBSE के अंदर चैप्टर डिलीट है, ठीक है, और इसमें मतलब ये चैप्टर क्या डिलीट है, इसके कुछ टॉपिक ही डिलीट है और एक दो नए टॉपिक आ गए हैं जैसे नीति आयोग, एनडीसी वगैरह, जो मैंने आपको नए वीडियो में बताया हुआ है। लेकिन अलग बोर्ड में, CBSE के अलावा अगर आप किसी दूसरे बोर्ड में आपके चैप्टर डिलीट नहीं है तो आप MCQ को बहुत ध्यान से देखो। नेक्स्ट है कि भारत में पंचवर्षीय योजना का विकल्प कहाँ से चुना गया था? तो ये सोवियत संघ में ऐसी व्यवस्था होती थी तो वहाँ से ये वाली व्यवस्था ली गई थी। अगला है कि पहली पंचवर्षीय योजना में किस चीज़ को सर्वाधिक महत्व दिया गया था? तो कृषि पे ज़्यादा महत्व दिया गया था, ठीक है। ये आसान क्वेश्चन है, शायद मुझे लग रहा है बहुत आसान होंगे आपके लिए, पर आपको ध्यान रखने हैं, यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। अगला है कि जो सेकंड पंचवर्षीय योजना थी, दूसरी पंचवर्षीय योजना थी, इसमें किस चीज़ को महत्व दिया गया था? तो इसमें उद्योगों को ज़्यादा महत्व दिया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट में बताएंगे और कमेंट में जिस फॉर्मेट में आपको बताया गया है ना, आप उसी फॉर्मेट में बताना है आपको, मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो क्वेश्चन नंबर 10 का आप कमेंट में आंसर लिखें कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय सांख्यिकी संस्थान के संस्थापक हैं। 11वां क्वेश्चन देखिए, भारत में कौन से राज्य में 100% साक्षरता है? आप जानते हैं केरल राज्य में है। 12वां क्वेश्चन है, इकोनॉमी ऑफ परमानेंस के लेखक जो हैं वो कौन है? तो ये हैं जेसी कुमारप्पा, ठीक है। आप पढ़ेंगे NCERT के अंदर आपको मिलेगा। भारतीय लोकदल नामक पार्टी किसने बनाई थी, ये आप मुझे कमेंट में बताएंगे। आज के लिए आपका ये है दूसरा क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, कि लोकदल जो पार्टी है वो किसने बनाई थी। अगला है कि भारत में निम्न में से कौन सी अर्थव्यवस्था के मॉडल को अपनाया गया? क्या भारत ने पूंजीवाद अपनाया, समाजवाद अपनाया, साम्यवाद अपनाया या फिर मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया? तो आपका आंसर यहाँ पे सिंपल है, डी है आपका, मिश्रित अर्थव्यवस्था। और अगला है कि 1960 के दशक में आपको पता है सूखे का दौर था, तो बहुत ज़्यादा समस्या हुई थी किसानों को, देश में खाद्यान्न संकट भी हो गया था। तो कौन सा राज्य बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ था? तो वो था बिहार, सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ था। क्वेश्चन नंबर 16 है कि एक राज्य से दूसरे राज्य में जब खाद्यान्न का व्यापार ना हो पाना, ये पहले होता था, ठीक है, तो ये कुछ मतलब कानून ऐसे थे कि एक राज्य से दूसरे राज्य में नहीं बेचा जाता था उसको। तो इस नीति को इलाका बंदी कहते हैं या फिर इसको जोनिंग भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि 1960 के दशक में खाद्यान्न संकट के दौरान भारत सरकार ने किस देश से गेहूं का आयात तथा विदेशी मदद ली थी? विदेशी मदद आपको याद होगा, बिल्कुल अमेरिका आ जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? आज के लिए आपका तीसरा क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन, कि भारत में किसको कहा जाता है हरित क्रांति का जनक? आप मुझे इसका आंसर कमेंट में बताइए। क्वेश्चन नंबर 19, हरित क्रांति से किस फसल की पैदावार में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी हुई थी? तो ये गेहूं की फसल में हुई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 है कि कौन से राज्य के जो किसान थे जिसको ज़्यादा लाभ हुआ था इससे? पंजाब का भी हुआ था, हरियाणा को भी हुआ था और पश्चिमी उत्तर प्रदेश को भी हुआ था। तो इसका आंसर हम कहेंगे उपरोक्त सभी, ठीक है, डी। अगला क्वेश्चन है कि वर्गीज कुरियन के नाम से किसे के नाम से प्रसिद्ध कौन है? तो इनको वर्गीज कुरियन जो है ये मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से प्रसिद्ध है। श्वेत क्रांति जो है वो किससे संबंधित है? तो आपको पता होगा डेयरी कार्यक्रम, डेयरी प्रोडक्ट जो है उससे संबंधित है। तो ये तो थे हमारे नॉर्मल क्वेश्चन NCERT based. बिल्कुल हो सकता है आपके सिलेबस में ये चैप्टर हो, नई चीज़ ना जुड़ी हो, लेकिन जो CBSE student है इस चीज़ को ध्यान दें, उनके में टॉपिक बहुत सारे हो गए हैं डिलीट। तो CBSE Revised Syllabus के अनुसार मैं कुछ क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ और इसके लिए आंसर के लिए बेसिक है, आप हमारी वीडियो को देखें, रिवाइज सिलेबस के अनुसार वीडियो बनाई हुई है। नीति आयोग, नीति आयोग आपको पता है कि ये नीति आयोग जो था इसका पूरा नाम क्या है? तो ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कई बार, National Institution for Transforming India, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन है इसका अगला, तो ये 23वां क्वेश्चन कि नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी, ये भी आप क्वेश्चन बताएंगे कमेंट के अंदर। और एनडीसी एक टॉपिक जुड़ा हुआ है आपका, मैंने आपको चैप्टर जब पढ़ाया था वहाँ पर डिटेल में बताया था। तो एनडीसी का फुल फॉर्म क्या होता है आपको ये भी बताना है, क्वेश्चन नंबर 24 कमेंट में। क्वेश्चन नंबर 25, राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी, ये भी आपको कमेंट में बताना है। और राष्ट्रीय विकास परिषद की ये शायद दो बार टाइप हो गया है, तो आपको ये बताना है राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी। तो ये 2-3 क्वेश्चन आपसे पूछे हैं, आप इसका कमेंट में आंसर देंगे। यहाँ पे आपको अपना नाम बताना है कमेंट में सबसे पहले, उसके बाद आपको क्वेश्चन का नंबर लिखना है, उसके बाद उसके ऑप्शन लिखना है, ठीक है। हालांकि मैं रिप्लाई नहीं करता हूँ कमेंट में, पर मैं कमेंट सबकी देखता हूँ, इस चीज़ को ध्यान रखें, मैं कमेंट सभी की देखता हूँ और जिसका रिप्लाई करने लायक लगता है उसी को रिप्लाई करता हूँ, क्योंकि टाइम बहुत कम है। तो आप क्या करें, वहाँ पे कमेंट में अपना आंसर जरूर लिख दिया करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching सभी को। जय हिंद, जय भारत।